मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। अगर आप होठों के कालेपन से परेशान हैं तो मैं आपको बताने जा रही हूँ एक ऐसा नुस्खा जिसके इस्तेमाल से होठों का कालापन दूर होकर होठ बनेंगे लाल और नर्म मुलायम। अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए ताकि आपको नए टिप्स मिलते रहें और क्लिक करें बेल आइकन पर मेरे नए वीडियोज़ पहले देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं सबसे पहले बताने जा रही हूँ होठों के लिए स्क्रब। स्क्रब करने से होठों की पुरानी त्वचा जो पपड़ी की तरह जमी रहती है, उसे हटाने का तरीका। अक्सर होठों पर जीभ फेरने से होठों पर काली पपड़ी जम जाती है, जिससे होठ रूखे और काले नज़र आते हैं। इन्हें दूर करने के लिए जो तरीका बताने जा रही हूँ, उसके लिए आपको चाहिए चीनी। एक चम्मच चीनी। चीनी पुरानी त्वचा को हटाने का एक बहुत बढ़िया घरेलू स्क्रब का काम करती है। एक चम्मच चीनी लें। अब इसमें आपको मिलानी है शहद। शहद आप एक चम्मच की मात्रा में लें। आप कोई सा भी शहद इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चम्मच शहद लेकर आप इसमें अच्छे से मिक्स कर लें। एक अच्छा सा मिश्रण तैयार करें। अच्छा सा मिश्रण तैयार होने के बाद इसे आप अपने होठों पर लगाकर दो से तीन मिनट तक हल्के हाथों से स्क्रब करें। शहद के इस्तेमाल से त्वचा नर्म मुलायम बनती है। शहद एक बहुत बढ़िया मॉइस्चराइज़र का काम करता है। अब इससे स्क्रब करने के बाद अब मैं बताने जा रही हूँ, जो नुस्खा बताने जा रही हूँ, उससे आपके होंठ बनेंगे नर्म, मुलायम और लाल। इसके इस्तेमाल से आपके होठों पर लालिमा आती है। इसके लिए आपको चाहिए अनार। आप अनार लें, उसका छिलका हटा लें, अब उसका बीज निकाल लें। बीज निकालने के बाद अब इससे जूस निकाल लें और उस जूस का आप अपने होठों पर इस्तेमाल करें। अनार के रस को अपने होठों पर लगाएँ और इसके कुछ दिनों के इस्तेमाल से आपके होठों पर लालिमा आ जाएगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।